नमस्कार दोस्तो यह जो आप पक्षी देख रहे हैं इसे ग्रेटर कोकाल सेंट्रोपस सिनेंसिस या महूक डुगडुगी पक्षी भी कहते हैं दोस्तो यह अपने घरों के आसपास अपने गार्डन में जंगलों में पेड़ पॉंत पर अटखेलियां करते हुए इस पक्षी को देखा होगा यह बड़ा ही शर्मीला पक्षी है दोस्तो कोवे जैसा दिखता है पूंच इसकी लंबी सी है कोवे जैसी और इसके कॉपर ब्राउन पंक हैं जो बहुत ही खुबसूरत लगते हैं दोस्तो और जो इसके सिर और गरदन पे बाल हैं यह बलैक और इनके उपर परपल हीू सी बनीवी नजर आती है बहुत ही जबरतस इसकी चोंच है और इसकी जो आखें हैं आप अगर इसका कलर देखेंगे वो बिलकुल रूबी रेड है दोस्तो ऐसा लगता है जिस तरह से कोई गुलाबी लाल सा हीरा जड़ दिया हो आखों में बहुत ही पैरा पक्षी है दोस्तो यह कोई बहुत अच्छा फ्लायर नहीं होता लंबी दूरी तक उड़ता नहीं और इसी तरह से आपको जाडियों में जंगलों में नीचे नीचे गोंता हो दिख जाएगा क्योंकि इसका प्रिय भोजन जो होता है दोस्तो वो चोटे मोटे कीडे मकोडे और आजकल जैसे ब पूदा होता है और फल नीचे गिर जाते हैं उन्हें भी यह खाता रहते हैं कई तरह के छोटे मोटे सांप और छिपकली भी खा जाता है दोस्तो यह पक्षी कुछ जहरीले फल हैं जो यह पसंद करता है दोस्तो बड़ा जबर्दस लगा मुझे मैंने आपसे भी शेयर करत और सबसे खास बात यह है कि यह किसी को कुछ नहीं कहते और तरह तरह के अलग-अलग पक्षी कभी भी आपने बहुत ज्यादा लड़ते हुए नहीं देखे होंगे सब मिल जुल के रहते हैं और किसी एक दूसरे को डिस्टरब नहीं करते देखें दोस्तों किस तरह से कोवे के घोसले में जाके अंडे देती है क्योंकि कोयल और कोवे के इंडो में फरक नहीं होता और यह जो है ग्रेटर कोकाल यह अपना घोसला खुद बनाता है और वहीं पर 4-5 अंडे यह देता है और इनका ब्रीडिंग सीजन दोस्तों मॉनसून के बाद होता है तो उस त स्वास्त वर्दक माना जाता था यह देखिए तितलियां है लेकिन इसका मीट कोई खाने में इतना स्वाद नहीं होता है दोस्तों और इसकी आवाज जो है बड़ी डरावनी सी होती है कूप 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 इस तरह की आवाज होती है जो भूत प्रेट जैसी लगती है तो किस किसी देश में इसे भूत प्रेटों से भी कनेक्ट किया जाता है इस पक्षी को दूस्तों अपने आसपा के पक्षी देख जाए बड़ा बढ़िया इसको संवक्षित कीजिए इस साउथ एशिया रीजन में और हिमाले के तराई वाले बेल्ट में लोवर हिमाले इन रीजन में आपको आम देखने को मिल जाएगा कहीं अपने घर के आसपास जाड़ी में पेड़ों पर इस तरह से कीड़े खाता हुआ और बाइलोजिकल कंट्रोल करता हुआ जैसे आपने कोई पौदे लगा रखे हैं जहां पर केटरपिलर्स हैं तो यह पक्षी साफ कर देगा उन साथ रखे हुए और बड़ा अच्छा लगता है दोस्तो इन पक्षियों को इस तरह से स्वच्छंद विचरन करते हुए देखना धन्यवाद दोस्तो तो आपको यह ग्रेटर कोकाल अलब याद रहेगा थैंक्यू